भाईया मैं यहां कुछ लेने नहीं आपके राखी मानने आई हूँ क्योंकि आज रक्षा बंदन है मुझे पता है तू किस लिए आई है यहां पर तू पैसे के लिए आई है ना ये ले पैसे चल दपा हो जाए हैं से अच्छा अच्छा अरे मेरे पास तो पैसे ही नहीं है अब मैं बुक कैसे लोंगी ऐसा करती हूँ छोटे भाई से पूछ कर देख लेती हूँ राज ओ राज हाँ दीदी भाई मेरे पास बुक्स के लिए पैसे नहीं है अगर तेरे पास हो तो दे दे नहीं दीदी मेरे पास पैसे नहीं है बड़े भाई ये बैठी है आप उन से दा कर ले लो ठीक है छोटे भाईया मैं कॉलेज जा रही हूँ अगर आपके पास कुछ पैसे हो तो मुझे दे दो मेरे पास कोई पैसे नहीं है तो ये देने के लिए और सुन आज से तुझे इसकूल जाने की कोई जरूत नहीं है क्योंकि तुझे एक लड़की है तुझे घर का काम आना चाहिए ना की पढ़ना इसलिए आज से तेरा इसकूल जाना बंद भाईया ये अचानक से आपको क्या हो गया मा के सामने तो आप मुझे पैसे भी दिया करते थे और मेरी पढ़ाई के लिए मुझे सपोर्ट भी क्या करते थे अब अचानक से आपको क्या हो गया जो मुझे पढ़ने के लिए मना कर रहे हो सुन जब मा जिन्दा थी तब पिताजी की पैंसन के पैसे हमें मिलते थे तब ही उनसे खर्चा होता था आप तो मेरे पास ही पैसे नहीं है तुझे कहां से दे दू इसका मतलब आप मा के सामने जो प्यार दिखाते थे और जो बादे करते थे कि बहन मैं तेरा हमेशा साथ दोंगा वो सब एक दिखावा था तू चाहें कुछ भी समझ लेकिन तू आज से कॉलेज नहीं जाएगी और इसे दिखा जो भाई अपनी बहन की पढ़ाई को लेकर फूला नहीं समाता था आज वो भाई अपनी बहन की किताबे फैंक रहा है अबे तू क्यों जादा बोल रहा है भाईया मैं कहां जादा बोल रहा हूँ मैं तो सिर्फ सच कह रहा हूँ कैसा सच मुझे भी तो बता भाईया देदी आप पर मासे भी जादा वरोसा करती हैं लेकिन आज आपने उनका वरोसा चकना चूर कर दिया तू ऐसे ही चुप हो जाएगा या पीटना पड़ेगा और तू सुन अगर इस घर में रहेगी तो तुझे पढ़ाई बंद करनी पड़ेगी इसलिए ये पढ़ना लिखना चोड़ और घर के काम काज सीख भाईया मैं सब कुछ जानती तो हूँ फिर मुझे के जरूवते काम सीखने की क्योंकि तू एक लड़की है तुझे घर के काम अच्छे से आने चाहिए क्योंकि आगे चलकर तेरे ही काम आएंगे भाईया अब जो चाहें मुझे से करवा लेना लेकिन मैं अपनी पढ़ाई बंद नहीं करेगी तो निकल जा इस घर से जब खुद कमा कर खश कर अलो दीदी मैं तुमारे साथ हूँ भाईया मैंने कभी खुआब में भी नहीं सोचा था कि आप इतने घटिया निकलोगे चल छोटे अच्छा हुआ चले गए अब मा के भी मा के पैसे मुझे ही मिलेंगे दीदी हम घर से निकल तो आए अब रहेंगे कहां और हमारे पास खाने के लिए पैसे भी नहीं है राज तु फिक्र मत कर हमें रहने के लिए कोई ना कोई ठिकाना मिली जाएगा और ठिकाना मिल गया तो काम भी मिल जाएगा लेकिन दीदी हमें ठिका न मिलेगा कैसे यहां पर हमाई तो किसी से जान पहचान भी नहीं है राज जान पहचान का क्या है जान पहचान तो होई जाएगी बस हमें सबसे प्यार से बोलना चाहिए से जान पहचान छोटे क्या करें हमें तो कहीं रहने के लिए ठीका ना भी मिल रहा हो ठीरी बोले खो उन zij पूछ कर देखते हैं सहाब रुक psychologist क्या आप हमारी चोठी सी मदद कर सकते हैं हहां बताव क्या मतर चाहिए साब क्या आप यहां रहते हो हां पर तुम लोग क्यों पूछ रहे हो और तुम लोग को हो कॉन साब मेरा नाम रीना है और यह मेरा चोटा भाई है हम लोग यहाँ पर रहने के लिए जगा ढूंड रहे हैं अगर आपकी नजर में कोई जगा हो तो बता दीजिए देखो जगा तो है लेकिन तुम converted to be lessons as हमारी मां के साथ हमें भी मौत डे इता से थोक रहें तो नहीं खानी पड़ती है अरे थ्ञाई रहे हो चुप हो जाओ और इस तरह यह क्यों कह रही हो साहब रोए नहीं तो और क्या करें जहां भी जाते हैं वहाँ पर सब लोग यही कहते हैं कि तुम लोग अजनबी हो तुम्हें यहाँ पर जगा नहीं मिल सकती मुझे तो लगता है कि दुनिया के अंदर लेकिन बहुत सामदानीपूर्वक मदद करता है क्योंकि कभी-कभी मदद करने वाला ही फ़स्याता है इसलिए लोग मदद कर दो आपकी बहुत मेरमानी होगी चलो ठीक है लेकिन पहले ये बताओ तुम लोग यहां पर रहकर करोगे क्या तुमारा मक्सद क्या है साथ मेरी दीजी पढ़ती है और यहां रहकर पढ़ाई करेगी बस यही हमारा मक्सद है अच्छा पढ़ती हो तो अपने डोकुमेंट् के अंदर है तुमारी परस्रेक्स तो बहुत अच्छी है लेकिन यहां क्यूं आई हो अपने घर रहकर भी तो सकती हो महीं से क्या दिक्कत है साहाब साहाब दिक्कत ना होती तो हम यहां क्यों आते आप हमारी परेशानी तु समझीए क्या परेशानी है ऐसी बताओ साहाब हमारी मा को गुजरे हुए अभी एक महीना भी नहीं हुआ और हमारे बड़े भाई ने हमें पैसों के लालस में घर से बाहर निकाल दिया है अब ना हमा अब यहीं जगा है अगर तुम चाहो तो यहां आराम से रह सकती हो क्या यह जगा आपकी है हाँ मैं इंग पर रहता हूं ठीक है साहब हम रह लेंगे ठीक है अब मैं काम पर जा रहा हूं नहीं तो लेट हो जाओंगा ठीक है राज तु यहीं रोग मैं काम तलासने के लिए जा रही हूं अगर मुझे पर जा रहा हूं और नहीं तो लेट है यहां नहीं पर जा रहा हूं आए काम मिल गया तो हमारी आधी परेशानी तो ऐसे खतम हो जाएगी ठीक है देवी जल्दी आने की कुछिक करना मेरा यहां पर मन नहीं लगेगा यहां फिर मुझे भी साथ ले चलो नहीं राज अभी मुझे ही जाने दे देखिए यह लड़की कौन है इसे पहले तो कभी देखा नहीं वा यार क्या लड़की है चला आज इसी से मज़े लेते हैं आने तो दे क्या है कहा रहती है दू तुझे पहले तो कभी यहां देखा नहीं मैं इसी बस्ती में रहती हूँ इसी बस्ती में रहती है लेकिन हमने कभी नहीं देखा कहा रहती है साब मैं यहां पर अभी आई हूँ इसलिए आपने नहीं देखा होगा अच्छा बैसे तुम यहां करती क्या है साब अभी तो मैं कुछ नहीं करती लेकिन काम तलास रही हो काम तलास रही हो क्या अभी तक मिला या नहीं नहीं साब अभी तो कहीं नहीं मिला मैंने की जग्जाटाइइ देख तुझे काम तुम्हें अभी दिला दूँगा लेकिन बदले में हमें क्या मिलेगा साब मेरे पास देने के लिए कुछ नहीं है अगर आप मुझे काम दिला देंग तो आपके बहुत महरवानी होगी हमें बदले में महरवाई नहीं चाहिए, कुछ और चाहिए, बोल माफ कीजे साब, आप जैसी समझ रहे हैं, मैं वैसी लड़की नहीं हूँ तो बिना रिस्वत के तुझे कहीं काम नहीं मिलेगा, समझी साब, भूकी मरना मंजूर है, लेकिन रिस्वत देकर काम नहीं चाहिए अरे हम तो तेरी मदद करना चाहते हैं, और तुझे उल्टी चल रही है साब, मैं जा रही हूँ, मुझे आपके मदद नहीं चाहिए सुन, अगर तुझे हमारी बात मानेगी तो रहने के लिए ठिकाना भी मिलेगा, और तुझे काम भी मिलेगा राज, उटकें को यह बैठ ले साब, आपको दीदी नहीं मिली? नहीं, मुझे तो नहीं मिली, कहां गई है वो? साब, दीदी काम तलासने के लिए गई, लेकिन अभी तकाही नहीं, काफी देर हो गई कोई बात नहीं, आ रही होगी दीदी, आपको काम मिल गया गया? नहीं, राज, बिना जानकारी के यहां पर कोई काम नहीं दे रहा बैसे तुम काम देखनें गई किदर थी? कहीं नहीं, बस इसी बस्ती तक गई थी तुम्हें यहां काम कहां मिल जाता? क्योंकि इस बस्ती में तो गरीब मजदूर ही रहते हैं, फिर तुम्हें काम कौन देता? साब, आपको तो सब जानते होंगे, यहांपर आप ही काम दिलवा दो ठीक है, पहले यह बताओ कि तुम काम क्या कर लोगी? साब, मैं कोई भी काम कर लोगी देखो, अगर तुम करना चाहो, तो तुम्हें मजदूरी मिल सकती है हाँ साब, मैं मजदूरी भी कर लोगी ठीक है, कल मेरे साथ चलना तुम ठीक है साब कर दो तुम कर दो दो कर दो तुम कर दो दो कर दो कर दो कर दो कर दो अरे तू अब तू यहां क्या लेने आई है भाईया मैं यहां कुछ लेने नहीं आपके राखी मानने आई हूं क्योंकि आज रक्षा बंदन है मुझे पता है तू किस लिए आई है यहां पर तू पैसे के लिए आई है ना यह ले पैसे यहल दपाओ यहां से अरे रेना कहां से आई हो और इतनी उदास क्यों हो मैं अपने घर पड़े भाई के राखी बांदे गई थी लेकिन राखी बनवाना तो दूर उन्होंने तो मुझे जलील करके घर से बाहर निकाल दिया अरे तो तुम रोकियों रही हो तुमने तो अपना फर्च निवाया ना वो तो उसकी कमी है कि वो अपना फर्च भूल गया देदी आप उनके पास गई क्यों मैं हूँ न मुझे राखी बांदो हारे ना राज बिल्कुल सही कह रहा है तुम रोली क्या जरूत है तुम इसे र अर्च भूल बजाए धर मैं हूँ है दीदी, अभी तो मेरे पास देने के लिए कुछ है नहीं, लेकिन मैं इस राखी का कर्ज कभी नहीं भूलूँगा भाई, मुझे सिर्फ तेरा साथ चाहिए, मेरे लिए यही बहुत है और जाने मन, काम मिला या नहीं, नहीं मिला तो हमारे साथ चलो मुझे निचे यह तुमारा काम माम, अपने पास देने काम को अगर तुम लोगोंने मेरे साथ ज़्यादा बत्तमीजी करने कोशिस करी न, तो अच्छा नहीं होगा तुमारे साथ तु अभी नहीं है, जानती नहीं है हमारे बारे में, अगर जानती तो इतना बोलने की हिम्मत नहीं करती तुम लोग समझते क्या हो अपने आपको, ध्यान रखो, तुम लोग कोई महापुरूस नहीं हो, गुंडे हो गुंडे और तुमारी ओकात ना, एक नाली की कीडे के बरावल है तुझे ओकात तो भी देखा देते, लेकिन हम जल्दी में, तुझे फिर किसी दिन देखेंगे, समझी तू ओकात, तुम मुझे क्या दिखाओगे, ओकात तो तुम्हें पुलिस दिखाएगी, क्यूंकि आज ही मैं तुमारे खिलाब पुलिस कंप्लेंट करूँगी तेरी कंप्लेंट से हम पर कोई फर्क नी परने वाला, क्योंकि यहां का इंचार्ज हमारा दोस्त है इसलिए यहां पर हमारा कोई बालवा का नहीं कर सकता, अरे इसे छोड़, यह कहां जागी, इसे तो बात में भी देख लेंगे, पहले जिस काम से आएं वो करती हैं, आचल चलो अरे रिन, बड़ाई कर रही हो? तो पर नहीं जाओगी क्या सहाब क्या करूं कुछ समझने आरा इधर मेरे एक्जाम पास आ गए अगर मैं काम पर जाती हूं तो मेरे पढ़ाई अच्छे से नहीं हो पाई तो फिर मैं एक्जाम कैसे दूंगी तो मैं अपना घर पढ़ाई की खातर चोल कर आई हो इसलिए तुमारी मर्जी जाना चाहो तुछा सकती हो कोई बात नहीं चलो तू साप मैं काम पर चलती हो दिधी आप अपनी सिर्फ पढ़ाई करो काम पर मैं जाओंगा नहीं अब हैं मैं एतने खुद गर्श नहीं हो कि मैं अपने छोटे भाई से काम कराऊं दीदी मेरा भी तो कुछ फर्ज है इसे लिए आप पढ़ाई करो और मुझे मेरा फर्ज निवाने दो चलो साग कैंसे क्या उर जाई सैंक देंगाुन दो काम करतो है आज तेरी हिम्मत का भी जवाब ने तू बागई बहादर बच्चा है नहीं तो आज कल के बच्चे जरा सा काम नहीं करते और तू अपनी दीदी के खातिर मैदूरी करने जाता है यह बहुत बड़ी बात है लड़का तो यही है क्यों अभे तिरी बहेन कहां पर है क्यों तुम इसका क्या करोगे यह चुप-चाप खड़ा रहा है मैं चुप-चाप क्यों रहूं तुम बताओ ना क्या काम है तू इसके मूँ के लग रहा है इसे उठा ले वह भी आ जागी तो को तुम इसे नहीं ले सब्सक्राइब तो रुखेगा इसे कि अब या इसकी भेहन इसे लेने आएगी या नहीं हाई या उसका आएगी कैसे नहीं ले देख आगई आओ हमें तुम्हारा ही इंतियार था मैं तो आगई पर तुम लोग ये बताओ मेरे भाई को यहाँ पर क्यों लेके आयो अरे तेरे भाई को क्या हम तो तुझे भी लियाते लेकिन तु मिली तो नहीं लेकिन क्यों मुझसे आप लोगों के क्या दुस्मनी है दुस्मनी नहीं हमने तुम दोनों के नाम की सुपारी ली है मेरे नाम की सुपारी लेकिन हमें कौन मरवाना चाहता है अरे हमें क्या पता होगा कोई तेरा दुस्मन तुम लोगोंने मेरे नाम की सुपारी तो ले ली लेकिन आप तुम लोग जानते भी हो कि मैं कौन हूँ हां तो बोलना कौन है तू मैं एक आई एस ओफिसर हूं और तुमने मेरे नाम की सुपारी लिए अब पता है तुम लोगों को तुम्हारे साथ क्या होगा मेडम हमें माप कर दीजिए हमें पता नहीं था कि आप कौन हो नहीं तो हम ऐसी गलती कभी नहीं करते पहले गलती करते हो और फिर माफी मांगता हो तो मैं माफी नहीं जेल मिलेंगे जेल रुको इन लोगों से यह पूचो कि सुपारी दी किसने बोलते हो या और बीटू रुकिये मेडम हम अभी बुलाते हैं है हाँ भाई हाँ पहले बारी जगहा पर आजाए आपका काम हो गया हाँ जहां हम म मेडम वो आ गया भाईया तुम तुमने हमारे नाम की सुपारी दी क्या हम आपके लिए इतने बड़े दुस्मन हो गया क्या आप इनके भाई हैं और आप इने मरवाना चाहते हैं हाँ यह हमारे बड़े भाई हैं भाई हमसे क्या गलती हो गई जो आप हमें इस दुनिया मे देखना ही नहीं चाहते गलती तुम लोगों से नहीं गलती मुझे से हुई है क्योंकि मैं पैसों को ही सब कुछ समझ बैटा भाईया यह कोई छोटी-मोटी गलती नहीं है आपने बहुत बड़ी गलती किया और इसकी सजा तो आपको मिलनी ही चाहिए बहन सब कुछ तेरे से लोगे!